लो मेरा नाम दलबीर है और मेरे इस यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मेरे इस यूटूब चैनल का नाम इंडियन टेक्निकल फार्मिंग है और आज मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आया हूँ जिसमें आज मैं आपको बताता हूँ कि पानी की जांच कब और कैसे करें और पानी की जांच करवाते समय कौन-कौन सी शावदानी रखे जिससे पानी की जांच सही तरिक्के से हो पानी की जांच इसके बाद हम पानी की जांच करवाते हैं जिससे हमें यह पता चल जाता है कि यह पानी कौन-कौन सी फसलों के लिए उप्यूकत है जैसे कपास, दान, सब्जिया, वैनने फसले अगर पाने का PPM 1000 से कम है तो यह सभी परकार की फसलों के लिए उप्यूकत है इसमें सभी परकार की फसले उगाई जा सकती है अगर पाने का PPM 1000 से उपर है तो हमें यह रिपोर्ट से पत्षा चल जाता है कि यह पानी किन-किन फसलों के लिए उप्यूकत है वाई इसमें कौन-कौन सी फसले उगाई जा सकती है हमें जिस टीवल या नलकूब का PAPानी की जांचको आणई है तो उसे चल लू या स्चुरू करते टीवल या नलकूब के अधा गंटे चनने के बाद उसमें से एक पानी की बोतल पर ले पानी की बोतल बढ़ने के बाद उसके उपर अपना नाम, पिता का नाम, गाउं का नाम, तसील, बजीला का नाम वा मुबाइल नमबर वस्य लिखे जिससे यह पता चल जाता है कि पानी की जांच करवाने वाला व्यक्ति कौन है वो उसका पता कौन सा है आप पानी की जांच आप अपनी नज़्दिक की लैब या चोदरी चनशिंह रियाना करशी वी सोवी देल्य निसा से करवा सकती है चोदरी चनशिंह करवाने के भीस नाम, अत्तर केवल तस रुपए ही है पानी का संपल देने के बाद आपको दो तिन गंटे के बाद या अगले दिन आपको पानी की रिपोर्ट पराप्त हो जाती है जैसे मैंने अपने पानी का सम्पलिया था और मैंने अपने पानी की जांच पुराई थी उसकी रिपोर्ट इस परकार है जैसे आपके द्वारा बेजागा पानी सब परकार की फसलों के लिए अच्छा है आपके द्वारा बेजागाया पानी दान वायस सब्जियों के तरिक्त सफसीलों के लिए प्यूकत है मिट्टी प्रिक्षन प्रियोक्षानला अंत्य विग्यान विवाग चोदी चंड सिंग हर्याना कर्शी विशुवी देलें इस और रिहाना में खार पानी से शीचाई के लिए सुझाओ करम चक्या पानी इसी भूमिय की किसम प्रसलों की लवन से अन्शिलता वार्शी की वर्षा मिलीमेटर कम से कम आफसक प्रबंद किरियाए एक नंबर उत्म पानी इसी एजार से कम सभी परकार की भूमिया सभी पसले वार लवनिया पानी इसी एक जार से दो जार यत्थो परी सेंसिल वा अर्द सेंसिल डाइसो यत्थो परी मद्यम लवनिया पानी इसी दो जार तक रेतिली से लुमट भूमिया अर्द सेंसिल डाइसो यत्थो परी इसी दो जार से चार्द सेंसिल डाइसो नहर के पानी के बरब प्रमातरा में फिर बारी बारी लगाई वद्यम से अधिक लबनिया पानी इसी चार जार तक रेतली दोमट भलूई भलूई दोमट अदशेंशिल 3400 फसले लगाने की समय में सिपारिज इसी 6,000 तक यतौपरी प्लेवा नहर के पानी से करें खरीब में खेत खाली सोड़े नहर के पानी के साथ में लाए या बारी बारी शुप्योग करें येशी 8000 तक यथव पुरी चैन्सिल्ट साढ़े दिन सोग, वार्षिक वर्साइम यथव पुरी अधिक से त्य दिखल्वन ये पानी येशी 8000 से 12 तक रेतिली से 2,8 मुट्टी प्सलों गिलावन से 1,6 ता रभेगी केवल संजिल पसले वर्षी वर्षा मिलिमेटर चर्शू खरीब में कहत्वाली चोड़े या वर्षा पर रधारित खित्ति करें नहर के पानी से बलेवा करने की कोशिश करें 6-8 टन अंकड या वर्ष गोबर की गात का प्रियोग करें दिननकूप का ही पानी है तो पलेवा 10 cm करें प्रिया वर्षा से शिचित नमी पर विजाई करें सुक्य में विजाई और सिक रही दो तिन दिन में सिचाई करें 20 की मातरा 20 32 त दिक करें इसी बाराजार से 16 तक ये थोपरी ये थोपरी 500 मिल्यमीट वर्षा ये थोपरी ये दिखारें पाने में कॉलोराइड ये सेलफेट का उन बात दो से दीक है तो भूमिय में फोस्पोर्स भी कम या मद्द में फोस्पोर्स के उरक 25 से 50 परसद तक दिक मातरा में करें सुपर फास सेंसिल पसले बर्षीन, जवार, मक्का, मटर, फाल्षा, तमाकू, पत्तागू, ब्रोकली, नार, मरूद, लवन सेंसिल पसले जो गहूं सरसू, सेंपलावर, कुसम, सपुला, फालक, बाजर, अकपास भीर, फाल्षा, ओसत वासिक वर्षा, 30 मिल्यमीटर से कम सिवानी वास सरसा, 30 से 400 मिल्यमेटर सालावास भेरिट वाना, सिवाति वाद इसारल वाडू, ब्यानी खोल वाप रूपनगर, 400 से 500 मिल्यमेटर, कैत्तर गुला, राजोद, चाटू, साना, पाना, तावडू वावल, 500 से 600 मिल्यमेटर, जिन सोनिपत गुवाना, जजर, रुत्तक पुट सोद्धि मेंद्धगड, नान दादरी रिवाड यातिने सरुपन, शोना, वाननू, 600 से 700 मिल्यमेटर, ठानी सर पानिपत, भलबगड, पलु बलबभा, फिरोजपु, जिर का, 700 मिल्यमेटर, छेदिक, कालका, पचकुला, अंबाला, नार्यन गड, जगाद दिकनाल, यह मु कार्टिफिकेशन आपको मिलती रही, धन्यवाद,